बीए द्वितीय वर्ष के बच्चों का स्वागत है। बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं, कार्ल मार्क्स के हमारे जो पाठ्यक्रम है उसमें जो सिद्धांत हैं, वर्ग संघर्ष, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ऐतिहासिक भौतिकवाद, ये सब जो सिद्धांत हमने पढ़ लिए हैं और इनके पीडीएफ मैंने आपके जो ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, उस पर डाल दिए हैं। हमको जो पढ़ना था कार्ल मार्क्स का, वो पढ़ना था, जो रह गया था हमारा, वो है कार्ल मार्क्स का जो है समाजशास्त्रीय योगदान। तो आज हम इसे समझ लेते हैं और अगले अध्याय से फिर हम एक नए थिंकर को पढ़ेंगे। जैसा कि हम जानते ही बच्चों, वैज्ञानिक साम्यवाद के उन्नायक कार्ल मार्क्स का जन्म 5 मई सन 1818 में प्रशिया के राइन प्रांत के त्रेयनगर में हुआ था। और मार्क्स जो थे वो सभी यूरोपीय भाषाएँ जानते थे। जर्मन, फ्रांसीसी, अंग्रेजी भाषाओं में तो वे इतने सुंदर ढंग से लिखते थे कि भाषा पारखी भी मुग्ध हो उठते थे। और मार्क्स ये बात दोहराया भी करते थे कि जीवन संघर्ष में विदेशी भाषा एक हथियार है और वे हमेशा कुछ न कुछ सीखते रहते थे। उनका जो था बीजगणित, उनका बेहद रुचि वाला विषय था। जब जब वो मानसिक कष्ट झेलते थे उस समय वे गणित को बहुत अच्छे से पढ़ते थे, है ना। और मार्क्स की जो है अध्ययन में बहुत अधिक गहन रुचि थी। उनके निजी पुस्तकालय में भी एक हज़ार से अधिक पुस्तकें थीं। मार्क्स जो है उनके जो खास दोस्त था, जो दोस्ती विश्व प्रसिद्ध है, वो दोस्ती है उनकी फ्रेडरिक एंजिल के साथ। फ्रेडरिक एंजिल और मार्क्स ने मिलकर बहुत सारी सिद्धांतों की रचना की है। यदि हम बात करें तो जो है होली फैमिली जो है मार्क्स की बहुत प्रसिद्ध पुस्तक हुई है। अठारह सौ चवालीस में मार्क्स को बुनकरों के विद्रोह का समर्थन करने के कारण प्रशिया प्र एशिया सरकार ने फ्रांस की सरकार पर यह दबाव डाला कि वे मार्क्स को फ्रांस से निकाल दें। 1845 में मार्क्स को पेरिस छोड़ने के आदेश दिए गए थे और वह जीवन की विभिन्न विपत्तियाँ सहन करते हुए ब्रुसेल जाकर रहने लग गए थे। यहीं पर मार्क्स ने अपने मित्र एंजिल के साथ मिलकर होली फैमिली नामक पुस्तक प्रकाशित की। मार्क्स ने क्रांतिकारी भौतिक दर्शन तथा सर्वहारा वर्ग का सैद्धांतिक क्रांति के तत्व इस पुस्तक में देखे जा सकते हैं। मार्क्स और एंजिल की एक और प्रसिद्ध कृति या पुस्तक रही है जिसका नाम है जर्मन विचारधारा।
इस पुस्तक की रचना भी उन्होंने हीगल के भाववादी सिद्धांत की, के विपरीत करी थी। इतिहास के भौतिकवादी सिद्धांतों का इसमें स्पष्ट निरूपण किया गया है। साम्यवाद के दो सैद्धांतिक स्तंभ हैं, एक द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और दूसरा ऐतिहासिक भौतिकवाद। इन दोनों के निर्माण में जर्मन विचारधारा नामक पुस्तक ने महत्वपूर्ण कार्य किया है। अठारह में मार्क्स और एंजिल ने लंदन में साम्यवादी लीग की स्थापना की। इस लीग के आग्रह पर दोनों ने साम्यवादी नियमों का एक वक्तव्य तैयार किया, जो फरवरी 1848 में कम्युनिस्ट घोषणा पत्र के नाम से प्रकाशित हुआ। यह पुस्तक साम्यवादियों का धर्म ग्रंथ कही जा सकती है। साम्यवादी घोषणा पत्र की रचना से ही वैज्ञानिक साम्यवाद का युग भी प्रारंभ हुआ। अठारह में मार्क्स ने लंदन में अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक वर्ग समुदाय का गठन किया, जो विश्व में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय के नाम से विख्यात हुआ। लंदन में मार्क्स ने राजनीतिक आर्थिक समीक्षा की एक पत्रिका न्यू राइनिश जाइदुच पोलिटिशे एकोनोमिशे रिव्यू नामक पत्रिका प्रकाशित की। इस पत्रिका के छह अंक 1850 में हैमबर्ग से प्रकाशित भी हुए थे। सन अठारह सड़सठ में मार्क्स का एक विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ पूंजी यानी दास कैपिटल का प्रथम खंड प्रकाशित हुआ था। इसका दूसरा और तीसरा खंड मार्क्स की मृत्यु के बाद ही प्रकाशित हुआ। यह ग्रंथ साम्यवादियों का बाइबल माना जाता है। इसमें वैज्ञानिक साम्यवाद की व्याख्या की गई है। मार्क्स का समाजशास्त्रीय योगदान यह तो है ही सही, एक समाजशास्त्री के रूप में मार्क्स का योगदान निसंदेह महत्वपूर्ण है। वे सामाजिक घटनाओं के वैज्ञानिक अवलोकन और विश्लेषण पर जोर देते थे। जीव जगत में जैसे डार्विन ने विकास के नियम का पता लगाया था, वैसे ही मार्क्स ने मानव इतिहास में विकास के नियम का पता लगाया। उन्होंने इस सच्चाई का पता लगाया जो अब तक विचाराधात्मक आवरण से ढकी हुई थी। राजनीति, विज्ञान, कला, धर्म आदि की ओर ध्यान देने से पूर्व मानव को भोजन, वस्त्र और निवास की सुविधाएँ चाहिए, यानी रोटी, कपड़ा और मकान। अतः जीविका उत्पादन के भौतिक साधन ही किसी युग की राजकीय संस्थाओं, कानून, कला और धर्म निर्धारित करते हैं। इसलिए उसे ही प्रकाश में इन सब की व्याख्या की जानी चाहिए, न कि इसके विपरीत जैसा कि अब तक होता रहा है। इतना ही नहीं, मार्क्स ने गति के उस विशेष नियम का भी पता लगाया जिससे उत्पादन की वर्तमान पूंजीवादी प्रणाली और इस प्रणाली से उत्पन्न पूंजीवादी समाज दोनों ही नियंत्रित हैं।
मार्क्स के अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत को खोज निकाला, जिसके आधार पर पूंजीपति पूंजी का संचय करते हैं। मार्क्स द्वारा प्रस्तुत इतिहास की भौतिक व्याख्या, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, वर्ग संघर्ष, अलगाववाद का सिद्धांत और साम्यवादी समाज की कल्पना आदि ने उन्हें समाजशास्त्रीय साहित्य में अमर बना दिया। इसलिए ही हेनरी लेफेबर लिखते हैं, मार्क्स एक समाजशास्त्री ही नहीं, लेकिन मार्क्स में समाजशास्त्र है। विचारधारा की दृष्टि से मार्क्स समाजशास्त्र के जन्मा, जन्मदाता अगस्त कॉम्ट के बिल्कुल विपरीत हैं। कॉम्ट ने समाज में सहयोग एवं व्यवस्था की संरचनात्मक आधारों का उल्लेख किया है, किंतु मार्क्स समाज में संघर्ष को प्रमुख मानते हैं। मार्क्स के विचारों को से प्रभावित होकर ही वर्तमान में समाजशास्त्र में एक नई विचारधारा उभर कर सामने आई है, जिसे उग्रवादी समाजशास्त्र, आमूल चूल परिवर्तनवादी समाजशास्त्र तथा रिफ्लेक्सिव समाजशास्त्र के नाम से जाना जाता है। मार्क्स की रचनाओं और समाजशास्त्र का अध्ययन बहुत औद्योगिक श्रमिकों, श्रम आंदोलन और वर्ग संघर्ष के संदर्भ में काफ़ी किया गया है। समाज के बारे में मार्क्स का मत है कि यह व्यक्तियों का योग नहीं है, बल्कि व्यक्तियों की पारंपरिक अंतःक्रियाओं का परिणाम है और व्यक्ति सदैव एक सामाजिक प्राणी रहा है, क्योंकि उसे सामाजिक क्रिया द्वारा जीवन यापन और जीवित रहने के लिए सामूहिक उत्पादन करना पड़ता है। मार्क्स के अनुसार समाजशास्त्र का एक कार्य अनुभव आश्रित प्रस्तावनाओं का निर्माण करना और उन्हें सत्यापित करना है। मार्क्स यह मानते हैं कि उद्विकासीय परिवर्तन एक स्वचलित प्रक्रिया है, जिसके नियमों की खोज करना समाजशास्त्र का प्रमुख कार्य होना चाहिए। मार्क्स सहयोग को नहीं वरन संघर्ष को एक प्रभावशाली सामाजिक प्रक्रिया मानते हैं। संघर्ष के परिणाम स्वरूप समाज में एकता भी पैदा हो सकती है और विघटन भी। उनका मत है कि संघर्ष मूल है, इससे सामाजिक जीवन पृथक नहीं किया जा सकता। विकास संघर्ष का ही परिणाम है और संघर्ष रहित समाज एक जड़ और स्थिर समाज होता है। मार्क्स ने कई समाजशास्त्रीय अवधारणाओं को भी प्रयोग किया है। इनमें समाज का आर्थिक निर्माण, शक्ति, सत्ता, राजनीतिक प्रभुत्व, उत्पादन की शक्तियाँ और वर्ग संरचना प्रमुख हैं। मार्क्स की ऐतिहासिक भौतिकता की अवधारणा अनुभावात्मक समाजशास्त्र की एक महत्वपूर्ण then है। ऐतिहासिक भौतिकवाद एक ऐसा समाजशास्त्रीय सिद्धांत है जिसका उपयोग समाज के उद्विकासीय और सामाजिक परिवर्तन के बारे में अनुभवाश्रित अन्वेषण हेतु किया जा सकता है।
इस प्रकार हम देखते हैं कि मार्क्स ने समाजशास्त्र को सैद्धांतिक और अनुभव आश्रित दोनों ही प्रकार से योगदान दिया है। आपके अध्ययन केवल समाजशास्त्र तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अन्य सामाजिक विज्ञानों जैसे दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र और राजनीतिक शास्त्र की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, ऐतिहासिक भौतिकवाद का सिद्धांत, इन सब के बारे में हम पढ़ ही चुके हैं। तो हम देखते हैं कि मार्क्स जो हैं वो आ, उनका समाजशास्त्र में इस प्रकार बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। चलिए हम थोड़ा संक्षिप्त में पुनः उसे समझ लेते हैं। वर्ग एवं वर्ग संघर्ष के सिद्धांत की जो अवधारणा है वो है मार्क्स का यह मत है कि साधारणतः व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है, किंतु अधिक स्पष्ट रूप से वह एक वर्ग प्राणी है। मार्क्स समाज में वर्ग निर्धारण के लिए आर्थिक आधार को महत्वपूर्ण मानते हैं। समाज में आर्थिक असमानता ही वर्गों को जन्म देती है। मार्क्स ने मानव इतिहास को चार युगों में बांटा है: आदि साम्यवादी युग, दासत्व युग, सामंती युग और पूंजीवादी युग। प्रत्येक युग में दो वर्ग रहे हैं, एक वह जिसका उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व रहा है, जिसे स्वामी, बुजुर्गा या पूंजीपति कह सकते हैं। दूसरा वह वर्ग जो उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व से वंचित रहता है, इसे श्रमिक, मजदूर वर्ग कह सकते हैं। ये दोनों वर्ग अपने अपने हितों की रक्षा करने के लिए सदैव संघर्षरत रहते हैं। इसलिए मार्क्स का कहना है कि अब तक के सभी समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है। मार्क्स यह भी कहते हैं कि अन्य युगों की अपेक्षा पूंजीवादी युग में वर्ग संघर्ष तीव्र हो जाता है और एक समय ऐसा आता है कि श्रमिक वर्ग पूंजीवादी व्यवस्था को समाप्त कर उसके स्थान पर साम्यवादी व्यवस्था स्थापित कर देता है, जिसमें शोषण और असमानता का अंत हो जाता है। मार्क्स इस साम्यवादी समाज की स्थापना एवं पूंजीवादी दुखों से छुटकारा पाने के लिए मजदूरों से आह्वान करते हैं कि दुनिया के मजदूरों एक हो, तुम्हें तुम्हारी बेड़ियों के सिवा कुछ नहीं खोना है और पाने के लिए तुम्हारे पास सारा संसार पड़ा है। दूसरा जो सिद्धांत, जो समाजशास्त्रीय सिद्धांत है, वो है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। मार्क्स ने द्वंद्वात् द्वंद्ववाद की अवधारणा हीगल से ग्रहण की थी। हीगल का मत था कि विश्व का विकास संघर्ष और द्वंद्व से हुआ है।
यह द्वंद्ववाद प्रतिवाद और संवाद यानी थीसिस, एंटीथीसिस और सिंथेसिस की प्रक्रिया द्वारा गुजरता है। अर्थात पहले कोई चीज़ होती है जिसे वाद कहते हैं, थीसिस। इस चीज़ में से इसके विरोधी तत्व मौजूद होते हैं जिसे हम प्रतिवाद या एंटीथीसिस कहते हैं। इन दोनों में संघर्ष के कारण एक नवीन रूप विकास विकसित होता है, एक नवीन स्वरूप विकसित होता है जिसे संवाद या सिंथेसिस के नाम से जाना जाता है, जो आगे चलकर फिर से वाद बन जाता है। इस प्रकार यह प्रक्रिया चलती रहती है। हीगल का द्वंद्ववाद आत्मा से संबंधित था। उसके स्थान पर मार्क्स ने भौतिक द्वंद्ववाद को जन्म दिया और कहा कि पदार्थ विश्व का मूल है, समस्त विश्व पदार्थ से ही बना है। पदार्थों में मतभेद और संघर्ष के कारण ही विश्व का विकास होता है। मार्क्स द्वंद्वात्मक की प्रक्रिया द्वारा वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को न्यायसंगत और स्वाभाविक ठहराना चाहते हैं। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत भी मार्क्स का एक प्रमुख सिद्धांत रहा है। मार्क्स ने अपनी पुस्तक दास कैपिटल में अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अतिरिक्त मूल्य से तात्पर्य है कि किसी वस्तु के निर्माण में जितना खर्च आता है और जितने में वह बेची जाती है, उसके बीच का अंतर ही अतिरिक्त मूल्य है। जैसे कि एक टेबल के निर्माण यदि हमें करना हो तो लकड़ी, मजदूरी, रंग रोगन सब मिलाकर तीस रुपये उसका खर्च आता है। वह बाजार में पचास रुपये में बेच दी जाती है। तो पचास में से तीस अगर रुपये जब हम घटा देते हैं तो बीस रुपये आते हैं। बीस रुपये अतिरिक्त मूल्य हुआ। यह बीस रुपया श्रम के कारण मिल, मिला है, जिसे पूंजीपति श्रमिक को न देकर स्वयं हड़प जाते हैं। चूँकि श्रमिकों के पास उत्पादन के साधनों को खरीदने की शक्ति नहीं होती, अतः बाध्य होकर वे अपना श्रम पूंजीपति को बेच देते हैं और उनके श्रम से उत्पन्न अतिरिक्त मूल्य पूंजीपति की जेब में चला जाता है। यह अतिरिक्त मूल्य ही श्रमिकों व पूंजीपतियों में संघर्ष उत्पन्न करता है, पूंजीवादी व्यवस्था की बुराइयों को जन्म देता है। एक और सिद्धांत का मार्क्स ने जिक्र करा था, वो है जो जिसका उन्होंने दास कैपिटल में उल्लेख भी किया है, वो है अलगाववाद का सिद्धांत। अलगाववाद आधुनिक पूंजीवादी व्यवस्था की देन है। वर्तमान पूंजीवादी व्यवस्था में व्यक्ति की अपने द्वारा उत्पादित वस्तुओं, श्रम और सामाजिक संबंधों से विलग हो जाने के कारण कार्य के प्रति अरुचि हो जाती है। प्राचीन समय में व्यक्ति अपने हाथों से सामान्य औजारों से उत्पन्न करता था, मशीनों से नहीं। तब उसे उत्पादन से मानसिक संतोष प्राप्त होता था, किंतु वर्तमान में उत्पादन उपकरणों और मशीनों के द्वारा होता है।
उत्पादन के साधनों, पूंजी, कच्चा माल, उत्पादन की प्रक्रिया सभी पर पूंजीपति का अधिकार है। श्रमिक का उस पर कोई अधिकार नहीं है, अतः वह इन सबसे अलगाव महसूस करता है। इस प्रकार पूंजीवादी व्यवस्था श्रमिकों में अलगाव की भावना पैदा करती है और यह अलगाव वह स्वयं अपने प्रति, अपने परिवार, रिश्तेदार, साथियों, समुदाय के प्रति भी महसूस करता है। यह अलगाव की भावना ही श्रमिक को उदासीन बना देती है और वह आंदोलन व संघर्ष के दौरान तोड़फोड़ करता है। उसका जीवन निष्क्रिय हो जाता है और वह अपने संघर्ष को अकेला, निरीह और सब लोगों से पृथक महसूस करता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि मार्क्स ने जो है उनका समाजशास्त्र के विकास में और समाज को समझने में मार्क्स के सिद्धांतों को की एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आशा करती हूँ बच्चों कि आपको मार्क्स का जो यह समाजशास्त्रीय योगदान है, यह समझ में आया होगा।